हेलो एवरीवन, मैं नीरज शर्मा आप सभी का Job Junction में स्वागत करता हूं। अगर आपका एक ड्रीम है कि आप जो है किसी IT company में अपना career बनाना चाहते हैं, किसी IT company में जाकर अपने career को एक बहुत अच्छे लेवल तक पहुंचाना चाहते हैं, तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि माइक्रोलैंड में क्या कौन सी वैकेंसी आई हुई है, कैसे आप यहाँ पर सेलेक्ट हो सकते हैं और सिलेक्शन के बाद आपको क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड होने वाली है, क्या बेनिफिट होने वाले हैं, ये सारी डिटेल हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी हम ऐसे वीडियोस लेकर आएँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए बात करते हैं कि किस तरीके से आप अपना career माइक्रोलैंड में आप बना सकते हैं। सो, यहाँ पर जो वैकेंसी आया हुआ है उसका नाम है Engineer ट्रेनी, जिसके लिए क्वालिफिकेशन रखा गया है बी और B.Tech होना चाहिए। और ब्रांच की बात करूं तो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग या फिर IT, या अगर आपने एमसीए किया हुआ है तो भी आप इस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल है। साथ ही साथ अगर हम देखें तो कौन से कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो वो कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं जो 2022 में ही पास आउट हुए। इसका मतलब ये पूरे तरीके से फ्रेशर कैंडिडेट के लिए है, ये पूरा का पूरा पोस्ट आया हुआ है। और अगर मैं बात करूं कि ये लोकेशन क्या-क्या है, मतलब कहां-कहां पे आपका job लग सकता है, तो दिल्ली, नोएडा, पुणे, हैदराबाद, बेंगलोर जैसी सिटी में आपका यहाँ पर job लग सकता है अगर आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो गया तो। अब बात करते हैं कि आप इसमें अप्लाई कैसे करेंगे। तो अप्लाई करने का तरीका इसमें ऑनलाइन मोड है, जिसका लिंक आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा। साथ ही साथ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट एरिया पर भी इसका लिंक आपको मिल जाएगा। अब यहां से आपका जै-, जैसे ही आप इसमें अप्लाई करेंगे वैसे ही यहां से आपका सिलेक्शन प्रोसेस स्टार्ट होगा। सबसे पहला स्टेप ये होगा कि आपके वर्क के अकॉर्डिंग, इसका मतलब है कि आपके एजुकेशन के अकॉर्डिंग आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और शॉर्टलिस्ट करते वक्त एक क्राइटेरिया चेक किया जाएगा आपका कि आपका टेंथ ट्वेल्थ में मिनिमम 60% मार्क्स होने चाहिए और आपका इंजीनियरिंग में करंट में कोई भी बैकलॉग नहीं होना चाहिए। इसका मतलब कि आप पूरे तरीके से 2022 में पूरा पास हो चुके होने चाहिए, जिनका एक भी बैक होगा वो इसमें डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। ये एक छोटा सा क्राइटेरिया है। अब पहला स्टेप जैसे ही आप क्लियर कर जाएंगे, इसका मतलब शॉर्टलिस्ट होने के बाद इसमें एक टेक्निकल राउंड होगा। टेक्निकल राउंड और इंटरव्यू के बेस पर यहां पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सिलेक्शन के बाद जैसा कि मैंने बताया कि ये लोकेशंस में ही आपकी पोस्टिंग होगी, जो कि मैक्सिमम जो है सब मेट्रो सिटीज हैं, यहाँ पर आपका जो है पोस्टिंग होगा। साथ ही साथ जो आपको सैलरी प्रोवाइड किया जाएगा वो होगा 3.25 लाख पर एनम और इसके साथ साथ आपको अदर बेनिफिट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे, जैसे मेडिकल बेनिफिट, आपको एकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन, ये सारी जो सुविधाएं ये भी आपको साथ ही साथ दिया जाएगा। तो बिल्कुल बहुत ही बढ़िया मौका है आपके पास, अगर आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं तो इसे बिल्कुल भी मिस मत कीजिए, जरूर अप्लाई कीजिए और इसकी तैयारी कीजिए और जल्द से जल्द इसमें अपना जो career है वो लगाने के लिए कोशिश कीजिए। और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस को पाने के लिए साथ ही साथ हमारे चैनल को भी फॉलो करते रहिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो, कोई भी वीडियो मिस ना हो, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कीजिए, same name with same logo. Thank you.